Question number 14, find the single discount which is equivalent to two successive discount of 20% and 5%. मैंने आपको बताया कि सक्सेसिव डिस्काउंट क्या होता है प्रीवियस क्वेश्चन में, ठीक है। तो अब हम उसी के बेसिस पर इसको सॉल्व करेंगे। फिलहाल आपको मैंने पिछले क्वेश्चन में क्या बताया था कि अगर आपको सेलिंग प्राइस निकालना हो और मार्केट प्राइस पर आपको सक्सेसिव डिस्काउंट लग रहे हो तो मल्टीप्लाई करो मार्केट प्राइस की किससे, 100 माइनस discount percentage first वाला अपॉन 100, और फिर से 100 माइनस discount percentage second वाला और अपॉन 100। अगर ये फॉर्मूला आप जानते हैं तो कैलकुलेशन बिल्कुल रिड्यूस हो जाएगी, ठीक है। तो ये फॉर्मूला यूज करके मैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करूंगा। मैं कहता हूं कि let the market price equals to 100, ठीक है, 100 मान लिया। तो आप बताओ सेलिंग प्राइस क्या होगा। तो ये वाला फॉर्मूले में देखो सेलिंग प्राइस निकालना है तो पहले निकालते हैं, पहले रखते हैं मार्केट प्राइस, तो वो कितना है 100 मल्टीप्लाई, फिर ब्रैकेट में देखो 100 है माइनस पहला डिस्काउंट, तो पहला डिस्काउंट कितने का है 20 अपॉन 100, फिर क्या है 100 माइनस दूसरा डिस्काउंट, वो कितने का है 5 का अपॉन 100। तो देखो 100 तो ऐसे ही रहा, 100 में से 20 गए तो 80 बचा, और अपॉन में 100 इंटू 100 में से 5 गया तो 95 अपॉन 100। दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, दो एक जीरो से ये जीरो कैंसिल, ये 10 बचा है अभी, मैंने गलती से दो काट दिए थे। तो 2 की टेबल से ये 4 टाइम्स, 2 4 जा 8, और 2 की टेबल से ये 5 टाइम्स, 5 की टेबल से ये 19 टाइम्स, 19 4 जा 76। देखो मार्केट प्राइस कितना था 100, दो डिस्काउंट लगने के बाद सेलिंग प्राइस हो गई ये। अब ये हमसे पूछ रहा है कि सिंगल डिस्काउंट कितने का हुआ, मतलब अगर 100 की चीज आप 76 की सेल करते हैं तो यहां पर डिस्काउंट परसेंटेज हमें बताइए। तो मैं आपको बता दूं कि अगर आपको डिस्काउंट निकालना हो कभी भी, तो आप जितने की आपने डिस्काउंट दिया है उसको ऊपर लिखो और नीचे आता है हमेशा क्या, मार्केट प्राइस, मतलब मार्क प्राइस। मल्टीप्लाई करते हैं 100 से, इसको सॉल्व करते हैं, तब हमें पता चलता है डिस्काउंट परसेंटेज। समझ गए? तो ये फॉर्मूला होता है। फिलहाल डिस्काउंट कितने का दिया वो निकालना है अगर आपको, तो वो कैसे निकलता है? तो जब भी डिस्काउंट निकालना हो आपको, यहां तो डिस्काउंट परसेंटेज है ये, इस फॉर्मूले से तो आपको डिस्काउंट परसेंटेज पता चलता है, लेकिन जब भी डिस्काउंट निकाल, निकालना होता है तो वो फॉर्मूला होता है market price minus selling price.
मार्केट प्राइस कितना है? हंड्रेड का। सेलिंग प्राइस कितना है हमारा? देखो क्या है, सेवेंटी सिक्स। अगर मैं इसको माइनस करता हूं तो कितना आएगा? ट्वेंटी फोर। हंड्रेड में से सेवेंटी सिक्स गए तो ट्वेंटी फोर। तो यही हम रख देते हैं। डिस्काउंट कितने का है? देखो डिस्काउंट कितने का है? ट्वेंटी फोर का। मार्क प्राइस कितना है? देखो कितना लेट करके चले थे, हंड्रेड का, मल्टीप्लाई हंड्रेड और ये परसेंटेज का सिंबल। तो डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल, तो कितना आया? डिस्काउंट परसेंटेज हमारा ट्वेंटी फोर हो गया। तो single discount equals to twenty four percent. मतलब दो जो डिस्काउंट थे ये ट्वेंटी और फाइव परसेंटेज के, ये दोनों डिस्काउंट अगर सिंगल डिस्काउंट की बात करें तो सिर्फ डायरेक्ट आप ट्वेंटी फोर का डिस्काउंट दे सकते हैं। ठीक है, यही हमारा आंसर है। तो एक्सरसाइज फिनिश, चलते हैं नेक्स्ट एक्सरसाइज पर।